हेलो एवरीवन दोस्तों, तो आज के वीडियो में हम सीखने वाले हैं, समझने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है how to calculate quantity of wood in door frame. दोस्तों quantity of wood in door frame हम बात करने वाले हैं, यानी आसान भाषा में हम सिर्फ और सिर्फ है ना इसी की बात करने वाले हैं, किसकी। अब आप एक बात बोलो कि अगर आप रेडीमेड सोच रहे हो डायरेक्टली कि आपको रेडीमेड फ्रेम भी मिल जाए डायमेंशन के हिसाब से, और इसको हम बोलेंगे शटर वाला हिस्सा, ये दरवाजे का कौन सा हिस्सा है, शटर वाला हिस्सा, रेडीमेड शटर भी मिल जाए और रेडीमेड आपको Door Frame भी मिल जाए, तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है आपके डायमेंशन के हिसाब से। फिर उसमें कोई कैलकुलेशन नहीं होता, फिर उसमें फिर पीस के हिसाब से भाई कितना एक पीस है तो कितना रुपया फिर आपको क्लाइंट के हिसाब, क्लाइंट को उस हिसाब से चार्ज करना है। लेकिन इस स्किल के हिसाब से अगर हम बात करें भाई तो, क्योंकि हम तो यहाँ पर क्या है भाई, हम तो सबकी क्वांटिटी को मेजर करने, इवेल्युएट कर रहे हैं और उसकी कॉस्टिंग निकालने बैठे हैं भाई, तभी तो क्वांटिटी सर्वेयर का इंपॉर्टेंस होता है। आप बोले एक दरवाज़ा क्या ही इतना रखा है, लेकिन मेरे भाइयों मेरे दोस्तों यार जब बड़ी-बड़ी कॉलोनीज बनती है ना, तो ये एक दरवाजे जैसे, ये एक दरवाजे जैसे पंद्रह सौ दरवाजे होंगे, और ऐसा हर आइटम में होता है। अगर आप, इसीलिए बोलता हूँ मैं हमेशा कि एक आइटम या एक क्वांटिटी को अगर आपने सही से मेजर कर लिया तो इसका जो रिफ्लेक्शन अदर थिंग्स पे या सिमिलर थिंग्स पे पड़ने वाला है वो भी आप आराम से इवेल्यू कर। अब एक ही क्वांटिटी आपने निकाल ली भाई तो पंद्रह सौ ऐसी Door Frame है वहाँ पे, तो इसका इंपॉर्टेंस उस हिसाब से। लेकिन मैं आपको वो beam वाले और स्लैब वाले लेक्चर भी बताया कि भाई ऐसा नहीं है सिर्फ और सिर्फ इस स्लैब की आप क्वांटिटी निकालो, इस जैसे जितने भी स्लैब में जितने भी cement के बैग लगेंगे वो सब निकाल सकते हो। अगर आपने इस स्लैब में कितने cement के बैग लगने हैं वो निकाल लिया, तो इस जैसे जितने भी स्लैब हैं उन सब में कितने cement बैग लगने वाले हैं सारी चीज़ें निकाल लेते हो। ठीक है, चलो तो यहाँ पर है Door Frame जैसा कि आपको दिख रही है, और यहाँ पर है शटर। ठीक है, यहाँ पर कौन सा हिस्सा है, शटर वाला हिस्सा। दोस्तों एक बात यहाँ पर आपको नोट डाउन करनी चाहिए कि ये वाला जो हिस्सा है, अगर इसका भी आप वुड निकाल रहे हो, जो शटर वाला हिस्सा है भाई, तो ये एरिया के यूनिट में मेजर होता है, स्क्वायर मीटर के एरिया में या स्क्वायर फीट में, जो एरिया के यूनिट्स में मेजर होता है।
जबकि ये जो फ्रेमिंग है ना, ये running metre, running feet, one dimension unit में मेजर होती है। ये नोट डाउन कर लो, क्वांटिटी कैलकुलेशन का उसूल समझ लो भाई। जैसा कि आपको पता होगा टाइल्स जो हम फ्लोर पे लगाते हैं वो एरिया के यूनिट में मेजर होती है, लेकिन जो स्कर्टिंग लगाते हैं दीवार के निचले वाली वो पट्टी लगाते हैं भाई, वो सब किसमें होती है? Skirting single one dimension unit, that is running feet और नहीं। तो इस तरीके से दोस्तों चीज़ें होती हैं। यहाँ पर दोस्तों हम Door Frame की बात करेंगे तो Door Frame में एक एग्जाम्पल हमने ले लिया, जैसा कि हमारा हमेशा से उसूल है कि एग्जाम्पल से चीज़ें अच्छे से समझ में आती है। एक Door Frame आपको यहाँ पर दिख रही है, इक्कीस सौ वाला ये डायमेंशन है, इक्कीस सौ वाला दूसरा डायमेंशन होगा और हज़ार वाला तीसरा डायमेंशन। थिकनेस है दोस्तों एक सौ एम एम, इसकी थिकनेस कितनी है? एक सौ एम एम। तो मैं इक्कीस सौ में यहाँ काउंट हो गया ये वाला हिस्सा, इक्कीस सौ में ये वाला हिस्सा भी काउंट हो गया, और ये टोटल ये हज़ार है, तो यहाँ से सौ और यहाँ से सौ माइनस करने हो गए। लॉजिक, लॉजिक ही लगाना है भाई CONSTRUCTION में, तो सौ और सौ माइनस हो गए तो कितना बनेगा भाई, कितना बनेगा यार तुम जल्दी बोलो। तो इक्कीस सौ इक्कीस और सौ और सौ माइनस हो गए हज़ार में से तो आठ सौ। तो ये हमने निकाल लिया कितना हुआ ये लगभग, ये हमने इंडस्ट्री I think रखा है क्या ऐसा डायमेंशन, देखिए बयालीस सौ और आठ सौ हो जाएंगे पाँच हज़ार एम एम लंबाई में, यानी पाँच मीटर की आपकी Door Frame है। लेकिन कहानी ख़त्म नहीं हुई है। ये जो हमने निकाला है Door Frame calculation का, डायरेक्टली रनिंग फील्ड में निकाल लिया फटाफट से, पूरा जो है मेजर कर लिया पचास पाँच सौ। लेकिन दोस्तों इंटरेस्टिंग बात यह है, कहाँ है इंटरेस्टिंग बात यार, इंटरेस्टिंग बात कहाँ है? इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे है, दिख रहा है ना ये ज़बरदस्त हमारी टीम में मेहनत की है दोस्तों। इंटरेस्टिंग बात मेरे दोस्तों यहाँ पर, इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है, ये जो आपको दिख रहा है ना ये चौखट, इसका डिडक्शन है, ये चौखट जो है इसका क्या है डिडक्शन है, इतना हिस्सा तो माइनस करना है, और ऐसा पूरे में है, अरे ऐसा पूरे में है, दिख रहा होगा उम्मीद करता हूँ हमारे कैमरा सिस्टम, हमारा विजुअलाइजेशन सब कुछ बढ़िया है। तो, तो भाई ऐसा है तो कैसे पता चलेगा दोस्तों? उसके लिए सौ बाई सौ का एक टुकड़ा जो हमारे पास कॉर्नर में उसको ले लो और जितना डिडक्शन हो रहा है भाई उसको मेजर कर लो। तो हमने यहाँ पर समझाने के लिए बताया कि भाई ये एक तरीके से आपके पास है ना क्रॉस सेक्शन है, ऐसा समझो। ये जो डायमेंशन है, ये जो ड्राइंग है भाई, मैं आपको बता रहा हूँ ये साइट पर आपके पास नहीं होगा। साइट पर आपको पेंसिल, बॉल पेन, डायरी, कुछ छोटा मोटा कुछ है वो लेके साथ में चलो तो जिससे आपका काम बनता रहेगा। तो ये खुद ध्यान से देख के एक मेजर टेप भी लेके चलना होता है भाई साइट पर जाकर, ऐसे खाली हाथ ही मत चलना भाई, ठीक है। मेजर टेप, पेन, पेंसिल, कुछ नोटबुक, डायरी, ऐसा कुछ लेके चलना और वहाँ पे जाके फिर तुमको थोड़ा अपनी स्किल का इस्तेमाल करके, है ना, तभी तो इंजीनियर यार पे प्रॉब्लम के सॉल्व कैसे करोगे।
वहाँ पे साइट पर जाकर आपको ये सब कामकाज खुद से ही करने होते हैं। यार ये तो अभी आपको समझो कि स्पून क्या बोलते हैं उसको, है ना, चमची आपके मुंह तक ले गए हम ये सब करके, लेकिन आपके मुंह तक हमेशा से चमची नहीं जाएगी, आपको खुद फिर वो चमची में खाना डालना पड़ेगा और खुद के मुंह तक लेनी पड़ेगी। तो समझिए भाई, स्पून फीडिंग, चमची से खिला रहे हैं भाई आपको ये सब करके, ताकि आप समझ पाओ आसान चीज़ें कैसे होती है। और अगर आपने ये समझ लिया तो खुद से कैसे करना है वो भी कर लोगे, अगर आप इंजीनियर हो, अगर आप प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंडसेट रखते हो तो। तो भाई ये जो चौखट है, चौखट ये कितना कितना है मेजर करने के बाद फिर ये देखो, ये जो डैश लाइन है ना, ये अगर थोड़ा बहुत भी इंजीनियरिंग ग्राफिक्स या ड्राइंग सीखा है आपने तो पता होगा, ये कटिंग को शो करती है। तो भाई इतना हिस्सा काटने का है, काटने का बोले तो नहीं है, है ना, इसके क्रॉस सेक्शन में इतना हिस्सा नहीं है, डिडक्ट डिडक्शन में। तो डिडक्शन है दोस्तों पचास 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 का, तो इस हिसाब से दोस्तों आपका डिडक्शन होगा एल मल्टीप्लाई बाई बी, नहीं ये तो टोटल एरिया है zero point zero one square metre का, ये तो है टोटल एरिया। और ये total area zero point zero one का है, उसमें से डिडक्शन कितना है भाई, ये वाला हिस्सा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, पचास एम एम में, पचास एम एम को मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो divide by one hundred, divide by one thousand करना है, पचास डिवाइड बाई वन वन थाउजेंड कितना होता है जीरो पॉइंट जीरो फाइव, इसको दो बार मल्टीप्लाई करना है तो zero point double zero two five आ जाएगा। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सीख रहे होंगे हमारे फ्री वीडियोस के माध्यम से, लेकिन अगर आपको डिटेल में सीखना है, पूरा करिकुलम डिटेल में सीखना है, अलग-अलग स्किल के साथ सीखना है, एप्लीकेशन पे देखना है पीडीएफ के साथ और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है, तो डेफिनेटली आप हमारे स्टोर का जरूर से हिस्सा बनिए। स्टोर का हिस्सा बनने का मतलब ये है आप अपनी स्किल रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, डिटेल में सीख सकते हो और अपने आप को बहुत आगे बढ़ा सकते हो। सर्च करिए simplified academy dot com, आप एप्लीकेशन, एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड now. पचास डिवाइड बाई जीरो पॉइंट जीरो, पचास divide by one thousand, zero point zero five, zero point zero five, zero point double zero two five square metre. Total cross sectional area आपको डिडक्शन की यानी कि नेट बोल दो, ठीक है, फाइनल क्रॉस सेक्शनल एरिया बोल दो, तो ये जीरो पॉइंट जीरो वन था, उसमें से माइनस है, हाँ zero point zero one minus zero point double zero two five, zero point double zero seven five square metre. Total cross section area into running length, पाँच मीटर की रनिंग लेंथ है, इसको मल्टीप्लाई कर दो फिर इससे zero point zero three seven five. अब यहाँ पर दोस्तों एक बात समझो, यहाँ पर एक बात समझो, हमारे पास जो पाँच मीटर आया था आंसर, ये यहाँ पर देखो हमारे पास क्या आया था भाई, हमारे पास जो आंसर आया था रनिंग लेंथ में पाँच मीटर Door Frame, इसमें वन डायमेंशन कैलकुलेशन है, जो मैंने आपको बताया कि अगर कोई भी डिडक्शन वगैरह कुछ भी नहीं है, सिंगल पट्टी है, मान लो सिंगल पट्टी है, तो वो पट्टी की सर्टेन थिकनेस है और वो कितने लंबाई तक लगने वाली है वो इंपॉर्टेंट है, वन डायमेंशन। समझो, ज़बरदस्त चीज़ है, बहुत अच्छी चीज़ है। अगर इसमें शटरिंग भी होता और उसमें भी आप ही का लकड़ा लग रहा है भाई, आप ही का वुड लग रहा है, डोर शटरिंग या डोर शटर बोल दो भाई, तो ये वाला किसमें है दोस्तों, ये वाला टू डायमेंशन एरिया के यूनिट में। वन डायमेंशन जो हमने वो पाँच मीटर वाला निकाला। एंड अगर अभी आपने नोट डाउन किया होगा तो हमारा आंसर आ रहा, आंसर आ रहा है मीटर क्यूब के अंदर। ऐसा क्यों, यानी three dimension. Why there is a requirement of three dimension, third dimension की रिक्वायरमेंट क्यों थी भाई? सिंपल बोल देते कि पाँच हज़ार एम एम में लकड़ी लगानी है, लेकिन क्योंकि इस लकड़ी का क्रॉस सेक्शन एरिया में कुछ डिडक्शन है। देखो यार, ये जो लकड़ी का क्रॉस सेक्शन एरिया है, इसमें से अगर मैं डिडक्शन माइनस नहीं करता, अगर मैं डिडक्शन माइनस नहीं करता तो फिर ऑब्वियस बात है कि मैं इसके क्रॉस सेक्शन एरिया को पाँच से मल्टीप्लाई करूँ। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है, थिकनेस हंड्रेड हंड्रेड की है तो zero point one into zero point one, ठीक है, zero point one into zero point one into पाँच कर दो, ठीक है, तो zero point zero five metre cube का लकड़ा लगता अगर मैं डिडक्शन नहीं कर रहा। लेकिन हकीकत में तो क्या है दोस्तों, हकीकत में तो यहाँ पर डिडक्शन है, जैसा कि मैंने थोड़ी देर पहले भी शो। तो उस डिडक्शन को अकाउंट करने के लिए, और वो डिडक्शन दोस्तों लंबाई में नहीं है भाई, ये बात समझो यार, मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। डिडक्शन लंबाई में नहीं है, लंबाई में होता तो कुछ नहीं है तो मैं पाँच हज़ार में से माइनस कर, लेकिन डिडक्शन कहाँ है, डिडक्शन क्रॉस सेक्शन एरिया में है। समझ पा रहे हो नहीं समझ पा? और वो क्रॉस सेक्शन एरिया कहाँ है, वो cross section area throughout the लंबाई है।
समझ में आया? डिडक्शन लंबाई में नहीं है, डिडक्शन देखो ये बहुत बारीक चीज़ है, मैं क्या बोला हूँ फिर से ये बहुत कहीं लिख लो यार। ये जो डिडक्शन है ये लंबाई में नहीं है, डिडक्शन कहाँ है? क्रॉस सेक्शन एरिया में है, क्रॉस सेक्शन एरिया में है। लेकिन वो डिडक्शन कैसा है तो थ्रू आउट दी लंबाई। अगर ये चीज़ समझ गए तो भाई आपने समझ लिया क्या कहना चाह रहा हूँ। तो डिडक्शन क्रॉस सेक्शन एरिया में है, कितना है तो उसके लिए फिर जाना पड़ेगा हमको कहाँ, उसके लिए कहाँ जाना पड़ेगा हमको? क्रॉस सेक्शन एरिया। तो क्रॉस सेक्शन एरिया पे करा, जूम फोकस करा भाई, जूम फोकस करा। ये फोकस किसको करना है? तुमको करना है साइड पे जाके कि भाई कितनी लकड़ी कटेगी, कितने भाग में लकड़ी नहीं है भाई। तो फोकस करा, तो फोकस क्रॉस सेक्शन एरिया में दिखा और मेजर करा, ये चारों बारी उसे दो साइड से भी मेजर करके तो पता चला कि भाई पचास एम एम का इस तरफ से और पचास एम एम का इस तरफ से, और क्रॉस सेक्शन एरिया अपना सौ बाई सौ का, सौ बाई सौ का तो zero point zero one square metre हो गया, पचास पचास का डायरेक्शन है, तो नेट क्रॉस सेक्शन एरिया हमें मिल जाएगा इसको माइनस करने के बाद zero point double zero seven five. और ये zero point zero seven five कैसा है? थ्रू आउट दी लंबाई है भाई, थ्रू आउट दी लंबाई। तो अब ये जो क्रॉस, ये सिर्फ और सिर्फ क्रॉस सेक्शन एरिया का आंसर है, यानी क्रॉस सेक्शन एरिया में एक स्क्वायर मीटर के एरिया में इतनी लकड़ी लगी ऐसा समझो zero point zero zero seven five. लेकिन ये क्रॉस सेक्शन एरिया कहाँ है? Door Frame का है, तो Door Frame की लंबाई अकाउंट होगी ना पाँच मीटर वाली, तो उसको पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया, जिससे हमें क्या मिला भाई, आंसर मिला थर्ड डायमेंशन इन मीटर, क्योंकि इसमें इतनी लकड़ी लगी। अगर कोई डिडक्शन विडक्शन का टाइम बस ये होता तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, फिर सीधा लंबाई मेजर करो, थिकनेस तो यूनिफॉर्म ही है, पट्टी लगा दो, वो पट्टी का रनिंग फीट में क्या भाव चल रहा है फटाफट से आंसर निकलेगा। लेकिन डिडक्शन है तो फिर हमको थर्ड डायमेंशन में जाना पड़ेगा, क्योंकि डिडक्शन लंबाई में नहीं है, डिडक्शन क्रॉस सेक्शन में, और क्रॉस सेक्शन थ्रू आउट दी लंबाई है, इस वजह से ये कहानी हुई। और उम्मीद करता हूँ ये काफ़ी वैल्यूएबल चीज़ आपको जानने को, सीखने को, समझ में मिली होगी। तो भाई ये जो हमारे पास फ्रेमिंग थी जिसकी, अ, रनिंग लेंथ कितनी थी, पाँच मीटर की रनिंग लेंथ पाँच मीटर की, और जिसका क्रॉस सेक्शन नेट zero point zero seven five का है, zero point double zero seven five का, तो उसमें टोटल लकड़ी हमारी लगी zero point zero three seven five की, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रहा होगा। ऐसी सारी दोस्तों वैल्यूएबल चीज़ें हमारे साथ सीखिए, बहुत सीखिए, बहुत आगे बढ़िए और सीखते रहिए। मिलते हैं दोस्तों सेशंस में। Good bye, take care.
उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप सीख रहे होंगे हमारे फ्री वीडियोस के माध्यम से, लेकिन अगर आपको डिटेल में सीखना है, पूरा करिकुलम डिटेल में सीखना है, अलग-अलग स्किल के साथ सीखना है, एप्लीकेशन पे देखना है पीडीएफ के साथ और हमारी कम्युनिटी का हिस्सा बनना है, तो डेफिनेटली आप हमारे स्टोर का जरूर से हिस्सा बनिए। स्टोर का हिस्सा बनने का मतलब ये है आप अपनी स्किल रिक्वायरमेंट के हिसाब से अलग-अलग कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो, डिटेल में सीख सकते हो और अपने आप को बहुत आगे बढ़ा सकते हो। सर्च करिए simplifiedacademy.com, आप एप्लीकेशन, एंड्रॉइड एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। Download now.